आपको कोश्चन है इस साइन तीटा प्लस तू कॉस्टीटा इस एक्वल तू तू तो इसने जो दे रखा है पहले हम उसको लिखते हैं तो इसको पहले दे रखा है साइन तीटा प्लस तू कॉस्टीटा इस एक्वल तू तो हम क्या करेंगे साइन को इस साइड में रखे कॉस्टो इस साइड में लिखा जिए ठीक है तो यह देखो आपको क्या रहा है साइन तीटा इस एक्वल तू वन माइलस तू कॉस्टीटा ठीक है नौ नेक्स्ट इस स्क्वारिं बोट साइड तो हम स्क्वारिंग करेंगे पहले तो देखो आपका क्या रहा है साइन स्क्वारिंगा तो आपका आजाएगा साइन स्क्वारिंग तीटा यह दैट इस एक्वल तू वन प्लस पूर कॉस्टीटा माइनस फोर कॉस्टीटा ठीक है नौ अब हम इसको कर्वार्ट करते हैं इन टम्स अफ कॉस्ट तो देखो आपका क्या रहेगा वन माइनस कॉस्टीटा ठीक है नौ यह सबको एक साइट में निकरा जाते हैं वन साइट ठीक है तो देखो आपका क्या रहा है तो सब्पोस हम इसको इधर निकरा रहे है तो तो देट इस जीरो तो जीरो इस इक्वल टू वी कैन से वन प्लस फोर कॉस्टीटा माइनस फोर कॉस्टीटा यह हो गया माइनस वन प्लस कॉस्टीटा ठीक है नौ तो आप देखो वन माइनस वन गौन 4 प्लस 1 is 5 तो आपका आज़ा 5 cos square theta ठीक है और यहाँ पर क्या है minus 4 तो minus 4 cos theta that is equal to 0 अब आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपका क्या है cos theta is common cos theta is common तो हमने क्या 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 है cos theta को common देखेंगे तो अब यहाँ पर क्या आज़ा 5 cos theta minus 4 that is equal to 0 what does it mean that means आपका 5 cos theta minus 4 is equal to 0 and cos theta is equal to 0 तो अब यहाँ पर दोगो cos theta क्या आ रहा है है ईप लंगो नेक्स्ट आपको क्या करना है यह दो वन दोनो वेल्टिू कहां पर डालने आपको स्प्रोक्टिट क्यों तो वे मिल सबस्टू तो देखो आप क्या कर रहे हैं सब्स्टूट तो हमने क्या क्या, substitute किया है, ठीक है, इन, आपका है, sin theta, plus 2, cos theta, that is equal to 1, ठीक है, तो इसके अंगर आपको substitute करना है, तो हमने क्या, 4 by 5, तो यह देखो, क्या आगया, sin theta, plus 2, and cos theta is 4 by 5, that is equal to 1, तो आपका sin theta क्या आगया, देखो, sin theta is equal to 1 minus 8 by 5, that is equal to minus 3 by 5, तो sin theta is minus 3 by 5, तो minus में तो हमारे measures होते ही नहीं है, तो what we will do, we will neglect it, ठीक है, second, अब हम 0 डालेंगे, तो देखो, अब जब 0 डालना है, तो क्या रहा है आपका, sin theta, plus 2 into 0, that is equal to 1, तो 2 into 0 is 0, तो आपका क्या आगया, देखो, sin theta is equal to 1, तो यह आपका positive में है, that means, यही आपकी value रही थी, sin theta की, अब हम क्या करेंगे, दोनों value को second वालेंगे डालके देखते हैं, ठीक है, तो देखो, क्या आ रहा है आपका, 2 sin theta minus cos theta, 2 sin theta minus cos theta, that is equal to 2, ठीक है, ना, तो देखो, 2 sin theta, तो sin theta हमको क्या आया था, minus 3 by 5, तो 2 into minus 3 by 5, minus cos theta, cos theta is 4 by 5, that is equal to 2, तो यह देखो, आपका क्या आगया, minus 6 by 5, minus 4 by 5, that is equal to 2, तो यह आपका आगया, minus 10 by 5, minus 10 by 5, that is equal to 2, तो minus 10 by 5 को कट करो, you will get minus 2 is equal to 2, इसलिए हमने इसको eliminate किया है, तो इसलिए हमने क्या क्या इसको neglect किया, minus 3 by 5 को, तो minus 3 by 5 हमारा किसे निकला था, 4 by 5, that means, we have neglected this also, ठीक है, अब हमारे पास में क्या बच गिया, cos theta is 0, sin theta is 1, इसी में डालेंगे हम, देखो, आपका क्या आ रहा है, 2 into sin theta, sin theta is 1, minus cos theta is 0, that is equal to 2, तो 2 into 1 is 2, तो 2 is equal to 2, ठीक है, तो इस तरह से आपको इसको प्रूब करना है, तरह से आपको जचिशा है, तो बचल पे हो, अज़ा है, क्या तो 2, तो 2, दो, आपको, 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 जएब है, झाल झाल